दोस्तों, कुदरत का चमत्कार कहिए या करिश्मा कहिए, ऐसा दिखाने जा रहा है अभी आपको, देख करके आप एक बार में सोचने पे मजबूर हो जाएंगे कि ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है। उसको सिंपल भाषा में भी अगर आपको समझाऊं तो नीचे देखिए पीपल का पेड़ है और इसको बीचे बीचों बीच उसके एक खजूर का पेड़ है, यानी कि पीपल के गोद में खजूर का पेड़ निकला हुआ है। अब आप सोचिए कि कैसे ये पॉसिबल है। अगर आपको ये भी पॉसिबल लगता है, आसान लगता है, तो इसमें एक और चीज़ मैं समझाता हूँ कि पीपल का पेड़ डाइकॉट पेड़ है, यानी उसका टैप रूट होता है और जो ज़मीन के नीचे पूरा जाता है और पेड़ को बांध के रखता है। लेकिन जो खजूर का पेड़ होता है वो होता है मोनोकॉट सीड, यानी कि उसका फाइब्रस रूट होता है, बाल के समान रूट होता है, जो कि अंदर तक ज़मीन के नहीं जाता है। तो आप सोचिए वो उसके पेड़ के ऊपर है और उसको पकड़ा हुआ है और आंधी आती है, जोड़ों की तूफान आती है, इतने सालों से वहाँ पड़ा हुआ है और आज तक ना ये पेड़ गिरा है पीपल का, ना वो खजूर गिरा है, खजूर का पेड़ गिरा है ऊपर से। तो ये कैसे पॉसिबल है? जब हम लोग पहली बार देखे थे तो हम लोग चौंक गए थे इस चीज़ को देख कर और सोचा कि आपके साथ शेयर करा जाए। तो देखिए इसके पीछे का थोड़ा लॉजिक समझते हैं हम लोग। देखिए इस पेड़ का, पीपल के पेड़ का अगर हम नज़दीक से व्यू दिखाएं तो देखिए कहीं भी चारों तरफ का आपको हम व्यू दिखाते हैं, कहीं भी आपको खजूर का कोई एग्जिस्टेंस नहीं दिखेगा, ना ही जड़ दिखेगा इसका कहीं से भी, है ना। लेकिन ऊपर में आप क्लियर देख सकते हैं कि ऊपर में खजूर वहाँ पे है। में तो मैं ऐसे सोचने पे मजबूर हो गया कि ऐसा हो कैसे पाया, लेकिन जब बाद में पता चला ब्रश रूट है तो चारों तरफ फैलता है उसका रूट और उसको पकड़ती है और उसका जो खाना पीना है जो ये खींच के लाता है ऊपर पीपल, वो अपना भी खाता है, उसको भी शेयर करता है और दोनों साथ साथ यह जिंदा है। देखिए कितना सुंदर तरीके से। और इससे होता क्या है कि ना वो पेड़ गिर रहा है जो कि जिसमें कोई ब्रांच नहीं है, यानी खजूर का पेड़ इसमें कोई ब्रांच नहीं है जो कि जिससे कि उसको सपोर्ट मिले बगल से और किसी को पकड़ के खड़ा रहे आंधी पानी में, उसको कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा है, वो भी जिंदा है। और ये पीपल जी ये भी जो है ये भी जिंदा है, उनको भी जिंदा रख करके और ख़ुद भी जिंदा है। में तो ये हमारा आँख धोखा खा गया, लेकिन पहले जब नज़दीक से हम लोग इसको स्टडी किए तो देखिए इसके तने में अगर आप देख पाए होंगे तो खजूर का कुछ ना कुछ दिख रहा होगा। यानी कहने का मतलब ये पेड़ जो है ये बेसिकली जो दिखता है उसके बीच में से निकला हुआ, वो बेसिकली खजूर का पेड़ नीचे से भी उसका भी जड़ है नीचे। अगर मैं आपको दिखाऊं तो थोड़ा बहुत देख पाएंगे खजूर का, देखिए ये है ना, और वो देखिए ऊपर से उसका कवच है ना, वो तो जाते जा रहा है ऊपर। और उसके बाद ये जो पीपल का पेड़ है ये चारों तरफ से उसको लपेट के रखा हुआ है, जिससे कि वो पेड़ भी नहीं गिर रहा है और ये भी नहीं गिर रहा है। और खूबसूरत बात देखिए यहाँ के लोगों का कि पेड़ को अच्छे से बचा के रखा हुआ है, चारों तरफ खेती होती है। क्यों? देखिए एक पेड़ कितना इंपॉर्टेंस है अभी भी हम लोग समझ सकते हैं। इस पूरे खेत में चारों तरफ धूप है और अगर इंसान को काम करने के बाद छाया की ज़रूरत होगी तो ये एकमात्र पेड़ है जो कि उसको छाया देगा। तो इस पेड़ को कम से कम यहाँ के लोगों ने अच्छे से बचा के रखा हुआ है। और बात करने में पता चला कि ये बहुत पुराना पेड़ है। तो मज़ेदार पार्ट है कि ये जो पीपल का पेड़ है ये टैप रूट सिस्टम यानी इसका डाइकॉट वाला सीड है, तो टैप रूट सिस्टम जड़ तक जाती है। दूसरी बात है ये खजूर का पेड़ तो इसका फाइब्रस रूट है यानी रेशेदार रूट है, तो ज़्यादा जड़ तक नहीं जाएगी। जैसे धान का खेत, धान का होता है हम लोग उखाड़ते हैं या घास उखाड़ते हैं, उसका जड़ आप देखते होंगे कि फाइब्रस होता है, वो कम अंदर तक जाता है तो मिट्टी को पकड़ कम पड़ता है, फिर भी वो खड़ा रहता है, लेकिन जल्दी उखड़ जाता है। तो देखिए बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन दिख रहा है नेचर का, टैप रूट फाइब्रस रूट को सपोर्ट कर रहा है और फाइब्रस रूट भी आराम से सस्टेन कर रहा है इस पर। और आपकी इस पर क्या राय है कि इंसान को इससे क्या सीखना चाहिए? साथ साथ बढ़ने से आदमी अच्छे से ग्रो करता है और लंबे समय तक चलता है, जो कि ये पेड़ एक अच्छा एग्जाम्पल है उसका।